तो आज आपनों को यह देखकर समझ तो आगया होगा इतने सारे बलूंज यह है बड़े पाटी और यह है मेरे कजन की बड़े पाटी जिसमें मैंने सारा डेकोरेशन किया था और मैं आज आप इस वीडियो में आपको अपना डेकोरेशन शेयर करूँगी किस तरह से मैंने डेकोरेट किया था और आप यह देख रहे हैं कि यह छोटू जो है कितना मज सबसे पहले करना मैं आपको यह बता दू कि जब भी कोई बड़्डे पाटी अगर आप घर में प्लैन कर रहे ना तो सबसे पहली चीज अगर आपको उस पाटी को बहुत जबर्डस सा बनाना है एक डिफरेंट एक इवेंट जैसे कोई इवेंट प्लैनर्स बहाते हैं इस तरह करना है तो आप सबसे पहले यह करें कि एक थीम सोचने एक कलर थीम सोचने उसके उपर आप डेकोरेशन जब करेंगे तो पूरी डेकोरेशन बहुत जबर्डस ने करकर आएगी और बहुत अच और हमारी थीम थी रेट कलर की राइट और आप देखें इसको एंजोई करें और आप देखें किस तरह से पूरी बाउंडरी मैंने लगाई है बलून से और में जो एरिया होता है टेबल वाला एरिया उसको कैसे कवर किया है लेट्स गो यहां पर यह बर्ड़ बॉय तयार होकर बैखे हुए है और इस चीज आपने नोटिस कियोगी मैंने आपको कहा कर रेट थीम तो है लेकिन उसके साथ साथ यह जो एक आद आपको एक डिफरेंट कलर का बलून नजर आ रहे हैं यह हम लोग इसले रखाया क्योंकि एक तो डे आप ले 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 तो आप उसको बैक पर लगा सकते हैं और आप देखें सेलिब्रेशन तो आप लोगों ने देखा कि हम लोग कम बजट में और बहुत ज़्यादा डेकरेशन कि चीजए ना करीते हुए भी बहुत अच्छी पार्टी प्लान कर सकते हैं और घर को ही बहुत अच्छा से डेकरेट कर सकते हैं तो गईस आप को थोड़ा बहुत आइडिया मिला होगा एगस ते लिए नोुग तो अटो अट डियतल्ग हैं जुट दो दो लोग्रत लाइक से लाय हां दिए गाज्ट बहुत इंट नेय्ट तो अटड़ाइक अड़ाए पूड़ा अटाइग आपको थोड़ायं मिला